हमीरपुर से गुजरने वाले सुझानपुर रोड किनारे पर फ्रूट बाइन की दुकान में अचानक से आग लग गई आग लगने की वज़े से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है लेकिन दुकान के अंदर कमरे में रखा हुआ सामान जलकर राख हो गया है भें दुकान में आग लगने का कारण शौर्ट सर्क्यीट बताया जा रहा है आग लगने की सुचना तुरन्धी दमकल विबाग को दी गई दमकल विबाग के पहुँचने से पहले ही आग पर काभू पालिया गया था दुकान के मालिक राजीब जस्वाल ने बताया कि बे दुकान के बाहर आग सेकने बैठे हुए थे उन्होंने कहा कि जब बे दुकान के अंदर गए तो दुकान में आग लगी हुई थी और अंदर रखा हुआ सामान जलकर राख हो गया है उन्होंने बताया कि शौट सर्किट की वज़ा से आग लगी हुई थी आग लगने की वज़ा से कोई भी जानी नुकसान नहीं हुआ है और तुरंत ही आग पर काबू पा लिया गया है